हाँ भाई, आ गए? चलो फिर।
Hello everyone, welcome back. This is Reetik और आप देख रहे हैं d.U commerce. आज ही हमारी लास्ट क्लास होने वाली है Sale of goods act के ऊपर business law के अंदर। ये वाला एक्ट हम कंप्लीट कर देंगे। आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक क्वेश्चन तो पक्का बनता ही है, तो एंडिंग तक ज़रूर देखना। एंडिंग में एक मेजर टॉपिक आने वाला है जिसका नाम है अनपेड सेलर। तो जल्दी से आज की क्लास शुरू करते हैं हम। Sale of goods act के अंदर अब हम करे-, करेंगे delivery and transfer of property. सबसे पहले हम जान लेते हैं ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी है क्या चीज़। ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी नाम से ही पता चल रहा है, डिलीवरी यहाँ पे नहीं कहेंगे हम इसको, इसको कहेंगे हम ट्रांसफ़र ऑफ ओनरशिप। ठीक है, प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, उसकी ओनरशिप को ट्रांसफ़र कर रहे हैं। ठीक है, transfer of property does not mean transfer of possession और delivery of goods. Transfer of property का मतलब डिलीवरी नहीं है, ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी का मतलब डिलीवर करना उसकी पोजेशन को नहीं है। ठीक है, ये नहीं है, they are both different thing, ये दोनों अलग चीज़ है। क्या बोला मैंने? ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी का मतलब होता है ओनरशिप को ट्रांसफ़र करना, इसमें ज़रूरी नहीं है कि हम गुड्स को डिलीवर करें। ठीक है, नेक्स्ट अब डिलीवरी जान लेते हैं। डिलीवरी क्या होती है? Delivery of the possession of the property, यानी कि हम फिजिकल कस्टडी किसी और को दे रहे हैं, one person to another person delivery हो रही है। डिलीवरी किस चीज़ की हो रही है? उस प्रॉपर्टी की पोजेशन की हो रही है, प्रॉपर्टी की पोजेशन की हो रही है। पिछले वाले केस में क्या था? ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी था, यानी कि प्रॉपर्टी यानी कि ओनरशिप को ट्रांसफ़र कर रहे थे हम, किसको? ओनरशिप को ट्रांसफ़र कर रहे थे। यहाँ पे हम physical custody of goods provide कर रहे हैं किसको? अनदर पर्सन को, one person to another person, यानी कि बायर को। Delivery and transfer of property के अंदर डिफरेंस अब आपको समझ में आ जाना चाहिए। अब डिलीवरी हम स्टार्टिंग में हमने पढ़ा था कि सेक्शन 2 सब क्लोज 2 के अंदर इसकी, यहाँ पे द आएगा, इसकी डेफिनेशन थी सेक्शन 2 सब क्लोज 2 के अंदर। <clears throat> So delivery means voluntary transfer of possession. देखो यहाँ पे लिखा आ रहा है voluntary transfer of possession, voluntary transfer of property नहीं है, voluntary transfer of possession of goods from one person to another person. ठीक है, ये ये सारी चीज़ अभी मैंने आपको पीछे समझाई। अब डिलीवरी कितने प्रकार की होती है ये देखते हैं। सबसे पहला है एक्चुअल डिलीवरी, यानी कि जब हम फिजिकली, फिजिकली प्रोवाइड करवा रहे हैं, डिलीवरी करवा रहे हैं, ठीक है, गुड्स प्रोवाइड कर रहे हैं एक दूसरे पर्सन को, ठीक है, डिफरेंट पर्सन को, तो उसे हम कहेंगे एक्चुअल डिलीवरी। इसको एग्जाम्पल से समझाता हूँ। देखिए, एक पर्सन है, मान के चलो ए इज़ द पर्सन, वो एक सेलर है एक कार का, ठीक है, उसने कार हैंड ओवर कर दी बायर को, हैंड ओवर यानी कि फिजिकली वो डिलीवर कर रहा है, हैंड ओवर कर दी कार, तो ये क्या हो गई, एक्चुअल डिलीवरी हो गई, ठीक है, सिंपल था। अब बारी आती है सिंबॉलिक डिलीवरी की। सिंबॉलिक डिलीवरी क्या होती है, हम डायरेक्टली हैंड ओवर नहीं करते हैं, हम डायरेक्ट, डायरेक्टली हैंड ओवर नहीं करते हैं। जैसे अभी पिछले वाले केस में एग्जाम्पल में हमने देखा, डायरेक्टली हैंड ओवर नहीं करते हैं। इसमें क्या करते हैं, एक मीन्स दे देते हैं, एक मीन्स दे देते हैं to reach out to the particular good, good, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, एक एग्जाम्पल से फिर से समझते हैं कि आपने मुझसे, आप ए हो, आपने मुझसे कंप्यूटर्स खरीदे, ठीक है, लैपटॉप खरीदे मान के चलो, और आपने खरीदे दस लैपटॉप, ठीक है, दस लैपटॉप खरीदे। मैंने आपको इन दस लैपटॉप की बजाय मैंने आपको एक गोडाउन की की दे दी, एक गोडाउन की की दे दी, ठीक है, ये गोडाउन है, इसकी की दे दी, तो आपको क्या मिला, एक मीन्स मिला, आप खुद जाके पोजेशन ले सकते हो उनकी, ठीक है। ये होता है सिंबॉलिक डिलीवरी, जिसके अंदर हम मीन्स देते हैं to reach out to the possession of the property of the good. Simple था ये भी। आगे बढ़ते हैं कंस्ट्रक्शन डिलीवरी या फिर डिलीवरी बाय अटोनमेंट। यहाँ पे एक थर्ड पर्सन की इन्वॉल्वमेंट हो जाती है, जैसे कि मैं हूँ सेलर, आप हो बायर, ठीक है। आपकी एक शॉप है, क्लॉथ्स की शॉप है मान लो, और ये मेरी, मैं एक होलसेलर हूँ, आप एक रिटेलर हो। तो मैंने आपको क्लॉथ्स सेंड किए हैं, आपके वेयर हाउस पे जाएंगे वो, ठीक है, आपके वेयर हाउस पे चले गए हैं। जो वेयर हाउस पे बंदा बैठा है उसने आपको यानी कि बायर को इन्फॉर्म कर दिया है कि मेरे पास गुड्स पहुंच चुके हैं, ठीक है। तो ये वाली डिलीवरी किसे कहा जाता है, कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी को, या फिर डिलीवरी बाय अटोनमेंट। सिंपल था। डिलीवरी कितने प्रकार की होती है, तीन प्रकार की, ठीक है, थ्री टाइप्स की delivery are there. Next, unpaid seller वाले कंसेप्ट पे अब आ जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये हमारे m.com पर्सपेक्टिव से। अनपेड सेलर क्या होता है, नाम से पता चल रहा है, जिसको पे नहीं किया गया हो, जिसको अपने पैसे नहीं मिले हो। तो सेक्शन 45 सब क्लोज 1 के अंदर इसको बताया गया है कि अनपेड सेलर क्या है, जिसको पूरा अमाउंट नहीं मिला है, whole of the price has not been paid, ठीक है। अब यहाँ पे होल ऑफ द प्राइस है, कंफ्यूज मत होना, वो पार्शली भी हो सकता है, उसको सिर्फ आधे पैसे मिले हो, पूरे नहीं मिले हो, ठीक है, ये भी हो सकता है, ये हम आगे पढ़ेंगे। ये अकॉर्डिंग टू सेक्शन 45 है जो आपको ये लिखा हुआ है, ठीक है। तो फर्स्ट क्लियर हो गया कि होल ऑफ द प्राइस नहीं मिला है। सेकंड है when a bill of exchange, यानी कि कोई चेक दे दिया है या फिर ऐसा कोई नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट दे दिया है जो कि रिसीव तो हो गया है, बट जब हम यानी कि सेलर, अ, बैंक में गया तो बोला गया कि आप ये जो है चेक ये डिसऑनर्ड हो चुका है, ठीक है, इसमें पैसे नहीं पड़े हैं इसके बैंक अकाउंट के अंदर, तो क्या होगा, वो भी एक अनपे-, अनपेड सेलर कहलाएगा क्योंकि उसको रुपए नहीं मिले हैं, ठीक है। नेक्स्ट, अनपेड सेलर और किसे कहा गया है और क्या फीचर्स होते हैं एक अनपेड सेलर के, ये जा-, जानना ज़रूरी है, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है एक। He must sell the goods on cash terms, ठीक है, कैश टर्म्स पे होना चाहिए। अगर वो क्रेडिट बेसिस पे करेगा पे, तो वो अनपेड सेलर कब कहलाएगा? जब buyer does not pay him the price after the expiry of credit period. मान के चलो आप, मैंने आपको सेल किए हैं कुछ लैपटॉप्स और बोला है कि 10 तारीख से पहले, आज का तारीख है 5 तारीख है या 6, ठीक है, आज 6 तारीख है, तो आपने, मैंने आपको कहा था कि 10 तारीख तक पैसे दे देना, क्रेडिट पे सेल कर रहा हूँ मैं, तो आपने 10 तारीख के बाद भी पैसे नहीं दिए हैं, तो मैं क्या बन गया, एक अनपेड सेलर, ठीक है, ये भी क्लियर, ये भी clear. He must be unpaid wholly और पार्शली, ठीक है, आधा पैसा आ सकता है, पूरा पैसा भी, सॉरी आधा पैसा आ गया है और आधा पैसा नहीं आया तो भी मैं अनपेड सेलर ही कहलाऊंगा, ठीक है। D, where the price is paid through a negotiable instrument, जो कि डिसऑनर हो चुका है, ये भी हमने डेफिनेशन में पढ़ लिया। Seller is not an unpaid seller, वो कब नहीं कहलाएगा, जब बायर पेमेंट तो कर रहा है बट रिफ्यूज़ कर रहा है सेलर टू एक्सेप्ट इट, यानी कि आप मेरे को पेमेंट तो कर रहे हो बट मैं रिफ्यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, मैं रिफ्यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं लाइबल हूँगा, बायर लाइबल नहीं होगा, ठीक है, मेरी गलती है कि मैं रिफ्यूज़ कर रहा हूँ पेमेंट, ठीक है। ये हो, ये होते हैं सारे फीचर्स ऑफ अनपेड सेलर। तो अनपेड सेलर होपफुली आप सभी को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं अब हम। अब देयर आर सम रेमेडीज़, अगर आप एक अनपेड सेलर हो तो आपको कुछ राइट्स मिल जाते हैं जो आप एक्सरसाइज कर सकते हो ताकि आप डैमेजेस को क्लेम कर सको या फिर अपनी, अपना हक जता सको, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ क्या है, राइट अगेंस्ट द गुड्स। अभी मैं सेलर की बात कर रहा हूँ, सेलर के राइट्स हैं ये। अगेंस्ट द गुड्स है पहला। सेकंड है अगेंस्ट द बायर पर्सनली, ठीक है। दो तरह के होंगे, इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट राइट्स हैं हमारे। अब गुड्स के प्रति क्या राइट्स हैं हमारे देख लेते हैं। फर्स्ट राइट, फर्स्ट राइट क्या है, where the property in goods has passed, यानी कि जो पोजेशन है, सॉरी पोजेशन नहीं, जो ओनरशिप है वो पास कर दी गई है, यानी कि प्रोवाइड करवा दी गई है to the buyer, ownership provide करवा दी गई है, तो वहाँ पे क्या राइट बनते हैं। सबसे पहला राइट जो है, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट राइट जो कि है right of lien. Right of lien सबसे फर्स्ट एंड सबसे इंपॉर्टेंट है। राइट ऑफ लीन कब होगा, कब हम एक्सरसाइज कर सकते हैं, जब हम एक अनपेड सेलर हो, यानी कि non payment of price, non payment of price है जहाँ पर, वहाँ पे हम क्या करेंगे, एक्सरसाइज कर पाएंगे हमारा राइट ऑफ लीन या राइट टू लीन, ठीक है। लीन का मतलब क्या है, यहाँ पर सब कुछ इरेज कर रहा हूँ मैं, to retain the goods, to retain the goods until when, जब तक हमें पूरे पैसे हमें हमारे नहीं मिल जाते हैं, ठीक है। फर्स्ट कंप्लीट हो चुका है राइट टू लीन, ठीक है, फर्स्ट कंप्लीट। इसका सेक्शन है 47 टू 49, ध्यान रख लेना।
आगे बढ़ते हैं, right to stoppage of goods in transit, ठीक है, हमने भिजवा दिए हैं गुड्स, यहाँ तक पहुँचे हैं और आप हो बायर, आपने पेमेंट नहीं की है तो मैं यहाँ पर रुकवा सकता हूँ उसको, ठीक है, रुकवा सकता हूँ। जब कब तक रुकवाऊँगा, जब तक आप मेरे को पेमेंट नहीं कर देते हो, ठीक है, सिंपल था, right to of stoppage in goods of goods in transit. Third है right of resale, right of resale ये सबसे इंपॉर्टेंट है, मतलब ईजी है। रीसेल हम कब कर देंगे, जब एक्सपायरी हो जाए उस पर्टिकुलर डेट की, जब आपको पेमेंट करनी हो। आप मेरे को, आपको मेरे को पेमेंट करनी थी इस डेट को, आपने नहीं की, तो अब मेरा हक बनता है, मेरी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है या फिर ड्यूटी है या फिर जो मेरा राइट है वो ये है कि मैं रीसेल कर सकता हूँ उन पर्टिकुलर गुड्स को, ठीक है। अब मेरी कोई लाइबिलिटी नहीं बनती है, मेरी यानी कि सेलर की, सिंपल था। Next, where the property of goods, यानी कि जो ओनरशिप है वो ट्रांसफ़र अभी तक नहीं हो, हुई है, ठीक है, ओनरशिप ट्रांसफ़र नहीं हुई है अभी, तब क्या होगा, right of withholding the delivery of goods. Right of मतलब कि हम जो गुड्स हमें जो भेजने थे वो हम नहीं भेजेंगे, सिंपल है, सारे मिलते जुलते ही हैं ये राइट्स, ठीक है, बस इनके नाम याद रख लेना, काफ़ी बार क्वेश्चंस आए हुए हैं। नेक्स्ट करते हैं सेकंड तरीके का, यानी कि rights against the buyer personally कब होगा, ये हमें देखना है। अब फर्स्ट जो है इसके अंदर, फर्स्ट है सूट फॉर प्राइस, मतलब अगर आपने मेरे को पैसा नहीं दिया है सेलर को तो मैं आपको, आपको केस कर सकता हूँ आपके ऊपर कि मेरे को पैसा चाहिए मेरा, ठीक है, सूट फॉर प्राइस, ये हो गया सिंपल। बी है सूट फॉर डैमेजेस, मैंने आपको गुड्स भिजवा दिए हैं, ठीक है, और अब आप उसे एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो, तो मेरे जो चार्जेस लगे हैं, मेरा जो पूरा खर्चा लगा है आप तक पहुंचाने तक जो खर्चा लगा है, मैं आपसे वो क्लेम कर सकता हूँ। तो यहाँ पे क्लेम फॉर डैमेजेस का भी मेरे पास ऑप्शंस है, ऑप्शन यानी कि राइट है, ठीक है, ये भी हो गया, ये भी हो गया। थर्ड है suit for repudiation of of contract, मैंने आपको गुड्स सेंड किए, आपने नॉन एक्सेप्टेंस कर दी और आपने कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म करना चाहा, टर्मिनेट करना चाहा, भाई मेरा इतना एफर्ट लगा, मेरे इतने पैसे लगे आप तक पहुंचाने तक, और आप कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म कर रहे हो, ऐसा कैसे चलेगा, तो मैं आपको केस करूंगा आपके ऊपर, ठीक है। ये भी मेरा राइट बन जाता है कि मैं आपके ऊपर केस कर सकता हूँ। किस चीज़ का केस, कि आपने टर्मिनेट कर दिया कॉन्ट्रैक्ट बिना किसी वजह से, ठीक है।
डी है suit for interest, suit for interest. जहाँ पे एक सेलर क्लेम फॉर डैमेजेस नहीं करता है वहाँ पे वो क्या करेगा, क्लेम फॉर इंटरेस्ट करेगा, ठीक है, क्लेम फॉर इंटरेस्ट करेगा और उसे पैसे मिल जाएंगे। कब तक के, जब इस बायर को, जब इस बायर को पे करने होंगे पैसे, उस डेट के बाद इंटरेस्ट लगना शुरू हो जाएगा और वो सेलर को मिल जाएगा, ठीक है, वो सेलर को मिल जाएगा। वो सूट कर देगा केस के अंदर जा, उसके कोर्ट के अंदर जाके, तो कोर्ट बोलेगा कि उसको इंटरेस्ट दे दो। अगर उसे क्लेम फॉर इंटरेस्ट मिल रहा है तो क्लेम फॉर डैमेजेस नहीं कर सकता वो, दोनों में से एक चीज़ करेगा, ठीक है, सिंपल था ये भी। तो right of unpaid seller clear हो जाने चाहिए यहाँ से। यहाँ से फिर से मैं दोहरा देता हूँ। फर्स्ट तो है अगेंस्ट द गुड्स, गुड्स के प्रति क्या है, चार है, right of lien, right of stoppage of goods in transit, right of resale, ठीक है। देन बी है जब ऑनरशिप ट्रांसफ़र नहीं की गई है, right of withholding the delivery of goods, delivery को रोक देगा वो। देन सेकंड है पर्सनली अगेंस्ट द बायर, ठीक है, तो क्या राइट है, प्राइस के लिए राइट है, claim for damages, claim for interest के लिए राइट है, and claim for termination of contract के लिए राइट है। ये थे अनपेड सेलर के राइट। अब हम बात कर लेते हैं बायर के क्या राइट होंगे। अब सेलर ने कुछ गड़बड़ कर दी है तो अब बायर कैसे बचेगा, उसके पा-, पास क्या रेमेडीज़ हैं। फर्स्ट है वही सिंपल, क्लेम करेगा डैमेजेस के लिए, ठीक है। अगर आपने डिलीवरी अभी तक नहीं पहुंचाई है मेरे गुड्स की, आप हो सेलर, ठीक है, मेरे तक नहीं पहुंचाया है, तो मैं केस करूंगा आपके ऊपर कि आपने नहीं पहुंचाया है और I can, I will claim for damages. Second है सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस। अब ये क्या होता है ये देख लेते हैं। ये वाला जो राइट है बायर का, ये इमर्ज होता है कब, जब बात करते हैं हम स्पेसिफिक गुड की, यानी कि कुछ ऐसा गुड, यानी कि मान के चलो मैं एक शोरूम में गया, वहाँ पे मैंने लिमिटेड एडिशन वाली बाइक ले ली है। आपको पता है वो एक स्पेशल और एक स्पेसिफिक बाइक है, स्पेसिफिक मॉडल है, तो वो क्या हो गया, एक स्पेसिफिक केस हो गया। तो यहाँ पर मैं सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस कर सकता हूँ, जिसके अंदर डैमेजेस की जो वैल्यू है जो मैं रिकवर करूँगा वो ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि वो एक स्पेसिफिक स्पेशल प्रोडक्ट है, ठीक है, सिंपल था। Third is suit for breach of warranty. ये हम स्टार्टिंग से अभी जो पिछली वाली वीडियो थी उसमें हमने किया था कि अगर वारंटी, वारंटी यानी कि कोलेट्रल स्टिमुलेशन, स्टिपुलेशन कोलेट्रल जब होगा, उसकी जो ब्रीच होगी, यानी कि हमने जो सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी थी सेलर ने, किसके प्रति, एक कंडीशन के प्रति, एक शर्त के प्रति जो सिक्योरिटी उसको प्रोवाइड करनी थी सेलर को, वो उसने नहीं की है, तो वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पे हम सूट कर सकते हैं, केस कर सकते हैं उस पर्टिकुलर सेलर पर, ठीक है, सू कर सकते हैं उसे। तो ब्रीच ऑफ वारंटी आप इजीली समझ सकते हो, मान के चलो एक साल की वारंटी थी हमारे लैपटॉप की, हमारा लैपटॉप टूट गया, हम गए बदलवाने, उन्होंने नहीं बदला, तो वी कैन सू, ठीक है, दोज पर्टिकुलर पर्सन और organisation. Fourth, suit for repudiation of contract. हमने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, पेमेंट कर दी, अब सेलर ने टर्मिनेशन कर दिया कॉन्ट्रैक्ट का। भाई ऐसे कैसे कर दिया, मैंने तो पेमेंट कर दिया है, सब कुछ सही रहा है मेरी तरफ से, तो आप ऐसा कैसे कर सकते हो, मैं आपको सू करूँगा, ठीक है भाई, मैं आपको आपके ऊपर केस करूँगा। तो ये वही है। Then again suit for interest, अगर क्लेम फॉर डैमेजेस नहीं कर रहा है तो वो सूट फॉर इंटरेस्ट करेगा कि मेरे को इंटरेस्ट दो, यहाँ इस दिन तक मेरे पास डिलीवरी आ जानी थी, चाहिए थी, अगर मैं बिज़नेस कर रहा हूँ तो मैंने कपड़ों की वो मंगवाई थी, डिलीवरी मंगवाई थी, अगर मेरे पास नहीं आया तो मेरे मेरे को नुकसान हुआ है, तो मेरे को इंटरेस्ट चाहिए। तो यही वो चीज़ है। सिंपल थे, सारे रियल लाइफ से जुड़े हुए हैं, आप लोग इजीली पता लगा सकते हो कि क्या क्या है। नेक्स्ट करते हैं लास्ट टॉपिक हमारा ऑक्शन सेल्स। ये एक अलग प्रकार की स्पेशल मोड ऑफ सेल है जिसके अंदर क्या होता है, एक ऑक्शनीर क्या करता है, इनवाइट्स करता है बिड्स को फ्रॉम प्रोस्पेक्टिव प्रोस्पेक्टिव बायर्स। ये हमने टीवी पे भी देखा है, आईपीएल ऑक्शंस में भी देखा है, ठीक है, सारे लोग बैठे होते हैं, वो क्या होते हैं, प्रोस्पेक्टिव बायर्स होते हैं, ठीक है, who assemble at a place of auction, ठीक है, सारे एक जगह बैठे हुए हैं, and goods are usually sold at the highest bidder, जो हाईएस्ट करेगा, जैसे कि आईपीएल में ईशान किशन, ठीक है, इसको हाईएस्ट बिड मिली है आई थिंक पंद्रह कुछ करोड़ की, तो हाईएस्ट बीडर को यानी कि मुंबई इंडियंस को मिलेगा ना ईशान किशन, तो ये वाला सीन होता है यहाँ पर। और कब ख़त्म होती है auction sales, fall of hammer पर। क्या बोला मैंने, फॉल ऑफ हैमर, सेल वहाँ पर ख़त्म हो जाती है, मतलब सेल हो जाती है fall of fall of hammer पर, ठीक है गाइज। ये ऑक्शन सेल्स था और आज की हमारी जो टॉपिक है या फिर जो वीडियो है और Sale of goods act है वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना। ऐसे ही डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्ट्स की वीडियोज़ आती रहेंगी। अभी हमने करना है एलएलपी एक्ट भी, आईटी एक्ट भी एंड आईसीए के जो रिमेनिंग टॉपिक्स हैं वो भी हमें करने हैं। तो ये तीन चीज़ें और रह रही हैं और Sale of goods act आपका इन तीन वीडियो के अंदर कंप्लीट हो चुका है। कोई भी डाउट है प्लीज़ मेरे को कमेंट कर देना या फिर टेलीग्राम ज्वाइन करके आप मेरे को वहाँ पर मैसेज कर सकते हो। अगर आपको हमारे नोट्स चाहिए तो you can join the Telegram channel और वहाँ पे आपको मिल सकते हैं, वहाँ पे मेरे को कंटेक्ट कर लेना ईजिली। Instagram पे फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन के अंदर सारे लिंक है। So thank you so much guys, ऐसे ही प्रिपेयर करते रहो।